गुड मॉर्निंग छात्रों, RAMRAJI inter college Nayanpur Pithampur Ambedkar Nagar की ऑनलाइन क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। मैं आनंद कुमार आज आपके लिए नया टॉपिक, नया चैप्टर लेकर के उपस्थित हुआ हूँ। छात्रों, आज हम पढ़ेंगे मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव, माइक्रोब्स इन ह्यूमन वायलेंस। ठीक है, इसका अध्ययन करेंगे। सूक्ष्म जीवों का हमारे जीवन या हमारे लिए कैसे उपयोग है। यहाँ देखिए टॉपिक दिया हुआ, घरेलू उत्पाद में जीव, औद्योगिक उत्पाद में सूक्ष्म जीव, वलित बहित मल में उपचार में सूक्ष्म जीव, बायोगैस में, जैव नियंत्रण में और जैव उर्वरक, ये सारे हमारे हमसे जुड़े हुए हैं, इन्हीं में पढ़ेंगे। सबसे पहले सूक्ष्म जीव किसे कहते हैं? सूक्ष्म जीव किसे कहते हैं? तो सूक्ष्म जीव माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जैसा कि नॉर्मली आप लोग कहते हैं, ऐसे जीवधारी जिनको हम नग्न आँखों से नहीं देख सकते हैं, उन्हीं को सूक्ष्म जीव कहते हैं या माइक्रोब्स कहते हैं, क्योंकि इन सभी सूक्ष्म जीवों को हम केवल सूक्ष्मदर्शी से ही देख सकते हैं। तो ये सूक्ष्म जीव सर्वव्यापी होते हैं, सभी स्थान पर पाए जाते हैं। इसमें जैसे एक जीवाणु है, कवक है, शैवाल है, प्रोटोजोआ है, ठीक है, ये सब हैं। तो जितने भी सूक्ष्म जीव होते हैं ये कुछ मनुष्य के लिए लाभदायक होते हैं और कुछ हानिकारक होते हैं। तो सबसे पहले हम महत्वपूर्ण कारक पर या लाभदायक कारक पर अध्ययन करेंगे। तो सूक्ष्म जीवों का हमारे जीवन में क्या उपयोग है। यहाँ पर जो उपयोग दिया गया है, पहला, घरेलू उत्पादों में सूक्ष्म जीव। ठीक है, घरेलू उत्पादों में सूक्ष्म जीव, microbes in house hold product. घरेलू उत्पाद किसे कहते हैं जानते हैं? जिसको हम घर में बनाते हैं, घरेलू उत्पाद करते हैं। ठीक है, जैसे यहाँ दिया हुआ है दही, मक्खन, पनीर, घी, ये सब हैं। अब इसके बारे में हम पढ़ेंगे, इन्हीं को हम घरेलू उत्पाद कहते हैं। घरेलू उत्पाद में कौन-कौन सी एजेंसियां हैं या उद्योग हैं उसके बारे में, या सूक्ष्म जीवों का जो सबसे ज़्यादा उपयोग है वो कहाँ पर है। सबसे पहले यहाँ दिया हुआ है डेयरी में, इन डेयरी, डेयरी दूध से संबंधित है। दूध में जो है स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस, लैक्टिस और लैक्टोबैसिलस लैक्टिस नामक जीवाणु पाए जाते हैं। अब ये जानते रहिएगा, इस जीवाणु का नाम याद रखना है। अब की संडे को हम प्रयास करेंगे आपका टेस्ट लेने का।
Streptococcus lactis and Lactobacillus lactis, ये दूध में पाए जाते हैं, जो लैक्टोज शर्करा को ब्रेक करके लैक्टिक एसिड में करते हैं, जिससे दूध खट्टा होता है। ठीक, नॉर्मल पाया जाता है, मिल्क में पाया जाता है। दिया हुआ है दूध को अगर 15 सेकंड तक इकहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करके शीघ्र ठंडा करें तो लैक्टिक अम्ल लैक्टिक अम्ल जीवाणुओं की संख्या कम हो जाती है और सभी जीवाणु जो है नष्ट हो जाते हैं। रोगजनक बीजाणुओं के नष्ट होने से इनकी मृत्यु हो जाती है। तो जब उसमें दूध से बैक्टीरिया नष्ट हो जाता है तो इस प्रक्रिया को पाश्चरीकरण कहते हैं। पाश्चरीकरण की प्रक्रिया में दूध खट्टा हो जाता है। ठीक है, तो लैक्टिक दूध माइक्रोब्स का क्या उपयोग है, ये देखिए यहाँ एक बैक्टीरिया का नाम लैक्टिक अम्ल जीवाणु जो है दूध में पाए जाने वाले केसिन नामक प्रोटीन को प्रोटीन को दही बनाने में सहायता करता है और दही के मथने से मक्खन या वसा एकत्रित होती है, तो इसलिए ये इम्पोर्टेंट है। तो डेयरी में हमें जो है इन सब का उपयोग किया जाता है। तो डेयरी उद्योग में अत्यधिक जो उपयोग की जाती है वो छोटे जीवों का। देखिए यहाँ इतना अधिक या इतनी आवश्यकता बढ़ गई डेयरी उद्योग की, हम लोग डेयरी बैक्टीरियोलॉजी का अध्ययन करते हैं। विज्ञान की एक शाखा बनाई गई है डेयरी जीवाणु विज्ञान, डेयरी बैक्टीरियोलॉजी, क्योंकि दूध की आवश्यकता बढ़ गई, दूध के भिन्न भिन्न प्रकार के प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं। तो जो ये पहले से नॉर्मल मौजूद था लैक्टोबैसिलस स्पेक्ट्रोलैक्टिस, ये बैक्टीरिया दूध में मौजूद था। इन बैक्टीरिया को औद्योगिक स्तर पर उत्पादित किया जाता है और उत्पादित करने के बाद हम दूध को दही या दूध को मक्खन या वो बनाने में उपयोग करना शुरू कर दिए हैं औद्योगिक स्तर पर। इसलिए हमें सूक्ष्म जीवों की आवश्यकता होती है। यहाँ देखिए नाम दिया हुआ है, दही के लिए हमें स्पेक्ट्रोकोकस लैक्टिस लैक्टिस और पनीर के लिए लैक्टोबैसिलस लैक्टिस, मक्खन के लिए स्पेक्ट्रोकोकस लैक्टिस, ठीक है, और लैक्टि लैक्टोबैसिलस वुल्गारिस जो है दही के लिए। नाम याद रखना है किसके लिए कौन से बैक्टीरिया उपयोग किया जाता है। पनीर के लिए कुछ फंजाई पेनिसिलियम कोमेवर्टी, ठीक है, इन सब का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद हम दूसरा बात करते हैं, डेयरी में हो गया। दूसरा बात यहाँ किया गया इडली डोसा बनाने में, पसंद होगा सबको, ठीक है। इडली डोसा, इडली डोसा जब बनता है दा चावल और दाल के आटे में बनता है। तो दाल चावल के, दाल और चावल के जो आटे होते हैं उसको गूँथ करके रख दिया जाता है कुछ समय के लिए, जिससे उसमें बैक्टीरिया बैक्टीरिया ग्रो हो जाते हैं और फिर मुलायम होने के कारण से आसानी से वह फूलने लगते हैं। ये नॉर्मल प्रोसेस है। तो जो गूँथ कर रखा जाता है तो उसमें बैक्टीरिया ग्रो कर जाता है। बैक्टीरिया क्या है? लिकोनॉन स्टॉक, ठीक है, स्पेक्ट्रोकोकस फिकलिस, फिकेलिस, ये बैक्टीरिया हैं जो नॉर्मल अपने आप उस दाल या चावल के आटे में ग्रो कर जाते हैं जब वो गीला होता है। परंतु औद्योगिक स्तर पर करने के लिए इसे उत्पादित किया जाता है और उत्पादित करने के बाद इसको क्या कहते हैं, इस उद्योग में इसका बैक्टीरिया का प्रयोग किया जाता है। तो अब नाम याद रखना है, ल्यूकोनॉन स्टॉक और स्पेक्ट्रोकोकस बैक्टीरिया का नाम रखना है। ये इडली और डोसा बनाने के लिए उत्पादित किया जाता है। इसके बाद तीसरा दिया हुआ है डबल रोटी उद्योग। इसमें जैसा दिया हुआ है ईस्ट, ईस्ट एक बैक्टीरिया है। ये नॉर्मल जैसा ऊपर हमने बताया कि चावल और दाल को, दाल के आटे को गूँथ करके रख दिया जाता है तो उसमें बैक्टीरिया ग्रो हो जाता है। तो इसमें भी ऐसे है, मैदे को अगर गूँथ कर रख दिया जाता है तो ये अपने आप ईस्ट ग्रो कर जाता है। लेकिन यह औद्योगिक स्तर नहीं है। औद्योगिक स्तर में रखने के लिए ईस्ट को जो है, ईस्ट को उसमें मिला दिया जाता है, जिससे वह जल्द कम समय में वो तैयार हो जाता है। देखिए ईस्ट का यहाँ तमाम वैरायटी दिया हुआ है, एमिलेस बेकर और जाइमेस बेकर, ठीक है, इनका प्रयोग किया जाता है जिससे यह औद्योगिक स्तर पर इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। फिर तीसरा चौथा दिया हुआ है एकल protein, single cell protein, C S C P, single protein. ये भी कुछ छोटे जीव जीवाणुओं जैसे होते हैं, बैक्टीरिया और ईस्ट के जैसा ही होता है, लेकिन ये प्रोटीन का है। ये नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में जो है कैरोल और एल विल्सन के द्वारा खोजा गया था, नया नाम दिया गया था इनके द्वारा। इसका जो प्रयोग किया जाता है प्रोटीन की पूर्ति के लिए किया जाता है, या ऐसा प्रोटीन होता है जिसको हम भोजन के स्वरूप में लेने से हमारे शरीर में प्रोटीन की मात्रा बढ़ने लगती है या बैक्टीरिया सेल से प्राप्त किए जाते हैं। ठीक है, तो ये इतनी प्रकार की एक्टिविटीज़ इसमें किए जा रहे हैं। तो आज हमने पढ़ा केवल सूक्ष्मजीव क्या है और सूक्ष्मजीव का घरेलू उत्पादों में सूक्ष्मजीव का क्या महत्व है। ठीक है, इसको पढ़ लीजिएगा, नोट्स भी बना लीजिएगा। Okay, thank you.